अगर आप एक UPSC एस्पेरेंट है तो बस दो मिलट देकर ये वीडियो देखें हो सके तो आपके जीवन में कुछ बदला हुआ है आपने अक्सर लोगों से ये सुना होगा कि UPSC एक खड़ा पहाड है जिसे पार करना बहुत मुश्पील है हाँ ठीक है UPSC है एक पहाड पर आप भी तो दसरत मांजी हैं जो एक बार ठाण ले कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं तो UPSC नामक पहाड भी तोड़कर ही दम लेंगे आप दोस्तों आपने बहुत से लोगों से सुना होगा कि ये UPSC है भी या इसको पास करने के लिए दिन रात पढ़ना पढ़ता है लेकिन दोस्तों ये बात गलत है आप किसी भी टॉपर के इंटर्वियों को देखेंगे तो पाएंगे कि वो दिन में सिर्फ 6-10 घंटे ही पढ़ते थे आप परिच्छा के दिनों में ये 10-12 घंटे रिवीजन जरूर करते थे दोस्तों UPSC की परिच्छा भास करने के लिए पढ़ाई से ज़्यादा आप अपने समाज को देश दिनिया को और उनकी समस्याओं को पहचान कर पोजिटिव एपरोच के साथ हल करना सीखें आप किसी विशय को किताबों के साथ पढ़ने के साथ उस पर खुद अपनी सोच को भी विक्सित करें तथा उसे करन्ड से जोड़ कर पढ़ने का प्रियास करें हाँ ये सफ़त थोड़ा लंबा जरूर है अक्सर लोग इसे बीच में ही छोड़ देते हैं पर अगर आपके मन में भी कभी इसे छोड़ने का ख्याल आए तो बस एक बार अपने माबाप की तस्वीर को देख लीजिएगा और उन्हें याद कर लीजिएगा जिनोंने आपसे ये कहा था कि बेटा तुमसे ना हो पाएगा मुझे यकीन है कि इसके बाद आपकी रफतार पहले से भी तेज हो जाएगी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन